हाई गाईज आज मैं हल्दी वाली चाय को कैसे बनाना है और उसके फायदे बताने वाली हूँ यह चाय या तो ग्रेट फ्रेश हल्दी या हल्दी पाउडर से बनती है और आज मैं हल्दी पाउडर यूज कर रही हूँ आप चाहें तो घरवाला पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं या फिर और्ग्यानिक हल्दी पाउडर ले सकते हैं उसके लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये हैं मेरे पास जो मग है वो दो कप का है इसलिए मैंने एक मक और थोड़ा और पानी एक सौस पैन में लिया है अब इसमें एक टीस्पून ग्रेटर हल्दी या उसका पाउडर डाले और पानी गरम होने दे फिर आधा टीस्पून काली मिर्च पाउडर और एक टीस्पून कदुकस किया हुआ अधरक डाले आप जिंजर पाउडर भी डाल सकते हैं मैं रेकमेंड करूँगी घर में ही काली मिर्च का पाउडर बनाने को काफी आसान है बनाना ब्लाक पेपर कॉन्स को गरम पैन में ड्राई रोस्ट करें स्पैटूला चलाते रहे ताकि जले नहीं जब खुश्पू आने लगे तो गैस से उतार ले जब थोड़े थंडे हो जाए तो ग्राइंडर में ग्राइंड कर ले और आपको मिलेगा घर का बना काली मिर्च का पाउडर एक कप चाय के लिए एक और एक चौथाई कप पानी ले साथ में आधा टीस्पून हल्दी पाउडर एक चौथाई टीस्पून काली मिर्च का पाउडर और एक तिहाई टीस्पून ग्रेट अधरक डाले एक चौथाई कप पानी एक्स्ट्रा डाला है क्योंकि वो बनाते हुए ओड जाएगा गैस ओन करें और पानी 10 मिनट उबलने दें जब तकी उबलता है इसके फाइदे शेयर करती हो हल्दी का में इंक्रीजेंट है करक्यूमिन इसी से हल्दी को पेला रग मिलता है और ये सूजन कम कर आपकी इन्मिनिटी बढ़ाता है काली मिर्च इसलिए डाली है क्योंकि इसमें पिपरीन है जो करक्यूमिन को पॉड़ी में इब्सॉप कराता है और ये आपका मेटेबॉलिजम भी बढ़ाता है जिसे वजन जल्दी कम होता है आप कायन पिपर भी डाल सकते हैं अगर काली मिर्च से एलर्ची होता है लेकिन इन में से एक मिर्च डालने ज़रूरी है ताकि वजन कम हो नहीं तो सिर्फ हल्दी वैसे काम नहीं करेगी जैसे उसे करना चाहेगी अधरक आपके ब्लड शुगर, कुलिस्टरॉल और लिपिट्स को कंट्रोल में रखता है इसमें थर्मोजनिक एफेक्ट है जिससे आपके बॉडी का टेंपरेचर बढ़ता है और जमी हुई चल भी चलती है ये चाहे, chronic lung conditions जैसे अस्तमा, pulmonary और cystic fibrosis वगेरा ठीक करेगी इसमें anti-diabetes properties है और ये liver damage और gallstones से भी बचाती है पर जिने already gallstones हैं, वो इस चाहे को ना ले आर्थराइटिस के symptoms भी कम होते हैं और immunity बढ़ती है इस चाहे से आपकी body curcumin आसानी से absorb करेगी जो की वैसे मुश्किल है PCOS के लिए भी अच्छी है क्योंकि ये hormones balance कर, depression कम करेगी Diabetes वालों का भी blood sugar normal हो जाएगा Pregnant और nursing mothers भी एक cup चाहे हर दिन ले सकती है क्योंकि healthy low levels में उनके लिए safe है लेकिन एक cup से ज्यादा ना ले Thyroid वालों के लिए ये चाहे बहुत अच्छी है क्योंकि ये चाहे oxygen consumption regulate करेगी और organ functioning ठीक रहेगा In short ये चाहे almost सब के लिए फायदे मन है अब 10 minute के बाद gas बंद करें और 5 minute gas से उतार कर ऐसे ही रहने दें फिर एक cup में डालें और हल्दी, काले मिर्च और अध्रक के फायदे enjoy करें इस चाहे के side effects ना के बराबर हैं फिर भी 3 cup से ज्यादा ना लें हर दिन आपको दिन में 3 बार खाने के 30 minute बाद पीना है याने की breakfast, lunch और डिनर के 30 minute बाद इस चाहे का सेवन करें अगर साथ में healthy खाएंगे तो 2 दिन में 1 kilo तक कम कर पाएंगे वो भी बिना exercise के ये इतनी effective है ये चाहे की recipe मैंने पहले ही versatile wiki channel में publish की है और उस वीडियो के नीचे के comments पढ़कर आप इस चाहे की effectiveness का अंदाजा लगा सकते हैं बहुत लोगों ने इस चाहे का फायदा लिया है और उन्हें अपने weight और inch loss में बहुत फरक पढ़ा है तो आप भी अब इस चाहे को पीना शुरू करें और अपनी चर्बी गायब होता देखें वो भी वहां से जहांसे fat कम होना काफी मुश्किल होता है जैसे की thighs, hips, कमर वगेरा आपकी body पतली हो जाएगी कुछी दिनों में ये तीन ingredients सबके घर में होते हैं और अगर साथ मिलें तो जिन्दकी बदल देंगे अगर ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक ज़रूर करें चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें और जल्दी मिलोंगे एक नए वीडियो के साथ तब तक हल्दी को अपने जिन्दकी का हिस्सा बनाएं क्योंकि ये सिर्फ एक मसाला नहीं बलके एक सुनहरी जदूई बूटी है बबाए प्रूब बलके ज़रूप बलके ज़रूब करें